आज हम आए हैं जंगल यह जो खेत देख रहे हैं आद इसे हम कमपास कटवाएंगे और यह हमारे बगल का खेत है यह कट चुका है और वो चल रही कमपास यह मार खेत आद तो दीख रही होगी और हमारे खेत सार जंगल लाओने आगो पूरे जंगल मुलाओने पर देचावर तरफ लेकिन कम ही लोग हैं जो हाथ से काट रहे हैं ज्यादतर मसीन से ही कटवा देख पूरा जंगल है हमारे जंगल में आपको एक बात नौटिस करी हो तो सिर्सु देखने को नहीं मिलेगी यह पानी का जंगल है तो जहां पानी जा तो यह कमपास आपको हम पास से दिखाएंगे चलके चलते हैं इस पास से ऐसी दीखते हैं मसीन तो गाइस मेरी सलाथ यह है कि आप सही कटवाएं चाकाई पी एक विगाई क्यों नहीं हो उससे फायदा यह है कि इसमें जो आदमी को खुद को नहीं पचना परता कि मेहनत और इसमें फायदा भी है क्योंकि इस तीकटाई बहुती सुस्ती है जो इसका रेट है कटाई का एक भी घा पर 600 रुपे लेती है यानि जो हमारे पास में हर्याना का जंगल भी है जो यहां कीला लगते हैं एकड बोलते हैं एकड का यह पंद्रे शुरूपक लेती है और एक भी घा का 600 रुपे यानि कुटाई भी सस्ती है एक वह लगाओ तो और इसमें फायदा भी बहुत है फायदा यह है कि अनाज है जो वह बहुत यानि बीघा पर बैठेगा 20 मन तो करीबन 23-24 मन बैठ जाता है यानि पर पर समयार मन जाता है यह रहा दों कराऊजीत है है इस गर भाई का खेद है बहुत आंदार तभी के स्कार्ट की और इस ते गाई दी एक फायदा है जो गियूं बैटते है यानि बीगा में बैटाएं बीट मन तो इस ते चोवीश या तरीश मन बैटते हैं तरीश जाते हैं तीन चार मन एक भी गामें फाल तो गहाई टाइब मस्कीन को के फायदात्व है हुआ है है तो आज दो टाइड इससे एक फाइदा है तंपार से के हूं तक्वाने का कि इसमें जो जो बरने के लिए के लिए यह ले जाएगा जो जो पूरा खेत कड़ चुका है अब इसमें खळेगा ये टैक्टर है डौली इसमें खले गए इसके जो कमपास की ठंकी है वो 50 मन की है अब देखते हैं जो कि ट्रोली भड़ती है नहीं भड़ती है यह चालो हो जुगी है अब दाना भीखे अब दाना भीखे झालो होगी है